हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ईवीएस के कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स, ठीक है। तो जो प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं उनके ही ये पॉइंट्स हैं, और जिससे कि आगे आप लोगों के काम आए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इस पे ज़्यादा देख लेते हैं पहले क्या क्या आप लोगों को पढ़ाना है। देख लीजिए ये पूरा पूरा रहेगा, ठीक है। और ये हमारा इंपॉर्टेंट है, और इसके बाद ये ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नेम से जितने भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। और फिर ये हो गया, और लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, फिर लास्ट में ये इसका है, ठीक है। तो इतना हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे पर्यावरण क्या है। तो पर्यावरण अर्थात एनवायरनमेंट, हाँ पर्यावरण अर्थात एनवायरनमेंट जो शब्द है कहाँ से बना है, फ्रेंच भाषा के एनवायरनमेंट से लिया गया है, जिसका अर्थ है आसपास का घेरा, ठीक है। तो सबसे पहले कि ये कहाँ से लिया गया, तो फ्रेंच भाषा के एनवायरन से लिया गया है। तो ध्यान रखिएगा कि डायरेक्ट क्वेश्चन इससे पूछा जाता है कौन सी भाषा से लिया गया है। और पर्यावरण शब्द का शाब्दिक जो अर्थ है वो है परि प्लस आवरण, ठीक है। परि का मतलब हो जाएगा चारों ओर और आवरण का मतलब है घेरा, ठीक। इस प्रकार हमारे चारों तरफ समस्त भौतिक, भौतिक में क्या क्या आ जाएगा, जल भी है, वायु भी है, भूमि है, एवं जैविक तत्व, जो भी जैविक तत्व है, पादक है और जीव जंतु पर्यावरण के अंग हैं, ठीक है। तो सारे क्या हैं, पर्यावरण के अंग हैं ये। और अतः समस्त भौतिक एवं एवं जैविक तत्व पर्यावरण के विषय हैं, ठीक है। तो दोनों भौतिक और जैविक तत्व में जो जो आते हैं वो सारे क्या हैं, पर्यावरण के एक विषय हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे जो एक और इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन इससे पूछा जाता है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब हुआ था, 1986 की धारा 2A के अनुसार इसमें समस्त भौतिक एवं जैविक तत्वों को शामिल किया गया था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा 1986 की धारा, कौन सी धारा थी वो, 2A थी, ठीक है। जो जीव जंतुओं के जीवन को प्रभावित करता है। पर्यावरण एक अविभाज्य समष्टि या सत्ता है, ठीक, जो जैविक अजैविक घटकों से निर्मित हुआ है। इसे शास्त्रों में प्रकृति तथा सृष्टि रचना के दो तत्वों में से एक माना गया है, ठीक है। तो ये ज्यादा वो इंपॉर्टेंट नहीं, बस वही वाला इंपॉर्टेंट है कि ये देखिए ये वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम से 1986 की धारा दो टू ए, और इस पे क्या क्या ऐड करा गया, भौतिक एवं जैविक तत्वों को शामिल किया गया है। फिर इसके बाद दिया गया साक्ष्य प्रदर्शन, तो प्रकृति एवं पुरुष से भी सृष्टि की उत्पत्ति मानता है। द नेचर ऑफ एनवायरनमेंट में ए गाउची महोदय ने, ठीक है, ए गाउची की ये पुस्तक के भौतिक एवं जैविक घटकों को पर्यावरण का अंग माना है तथा पर्यावरण को प्रभावित करने के लिए करने में मनुष्य के हस्तक्षेप को एक महत्वपूर्ण कारक माना है। ठीक है, तो ये गे, ए गाउची महोदय की कौन सी पुस्तक है? द नेचर ऑफ एनवायरनमेंट, तो ये इंपॉर्टेंट है इस पे। और फिर इसके बाद है पर्यावरण संरक्षण से एक्ट 1986, ये बताई दिया के अनुसार इस पे क्रमशः कितने भाग हैं या कितने में बांटा गया है। तो पहला इस पे दिया गया है स्थल मंडल, फिर है वायुमंडल और जलमंडल और जैवमंडल। ठीक है, तो स्थल मंडल को इंग्लिश में बोलेंगे लिथोस्फीयर, वायुमंडल को बोलेंगे एटमॉस्फेयर और हाइड जलमंडल को बोलेंगे हाइड्रोस्फीयर और बायो जैव को क्या बोलेंगे बायोस्फीयर। ठीक है, तो चार जो क्रम या चार पार्ट में बांटा गया है पर्यावरण को। ठीक है, फिर इसके बाद दिया गया है पर्यावरण घटक। तो कौन कौन से घटक है? देखिए दो घटक अभी बताई दिए कि भौतिक घटक है और क्या है जैविक घटक है। तो भौतिक घटक में घटक में भी अब तीन टाइप्स हो जाएंगे, भौतिक है, अकार्बनिक है और ये कार्बनिक है। कार्बनिक कारक और ये सब आ जाएगा इसी में। तो भौतिक में क्या क्या आ जाता है? तापमान है, आर्द्रता है, सौर ऊर्जा है, वायु है, स्थलाकृति है। और अकार्बनिक में क्या आ जाएगा? जल है, वायुमंडलीय गैस है, मिट्टी है, खनिज है और चट्टान है। ठीक है, तो ये सब किस पे आ गया? अकार्बनिक में। अब देखिए कार्बनिक में क्या क्या आ जाएगा, ये बायो में हम लोग देख ही रहे हैं, मतलब कि देखेंगे प्रोटीन भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, वसा भी है। ठीक है, अब क्या है, देखिए हम लोगों ने भौतिक घटक देख लिए, अब जैविक घटक में आ जाता है। तो जैविक घटक में क्या क्या है? उत्पादक है, उपभोक्ता है और अपघटक है। ठीक है, तो दो तीन ही है इस पे। फिर इसके बाद दिया गया है क्षेत्र एवं उनके जनक। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन से पूछा ही जाएगा। तो सबसे पहले इस पे दिया गया है पर्यावरण शिक्षा। तो पर्यावरण शिक्षा दी थी पैंत्रिक पैट्रिक गैडीज गेडीज का है ये। और पारिस्थितिकी पिरामिड क्या हो जाएगा? चार्ल्स एल्टन का है ये। और जैव विविधता क्या हो जाएगा? ए ओ विल्सन का है ये। और अम्ल जो वर्षा हुई इसको किसने, एक सेकेंड, हाँ किसने बताया है? ये रॉबर्ट स्मिथ ने बताया है। और ओजोन परत क्षय फोरमैन ने, और ओजोन की खोज करी थी फ्रेडरिक स्कोनविन ने। ठीक है, तो ये हमारे छह जो है दिए गए हैं, इनको याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पर्यावरण शिक्षा किसने दी है? पैट्रिक गैदीश ने दी है। और पारिस्थितिक पिरामिड क्या हो जाएगा? चार्ल्स एल्टन हो जाएगा। जैव विविधता हो जाएगा ए ओ विल्सन, अम्ल वर्षा हो जाएगा रॉबर्ट स्मिथ। और ओजोन परत क्षय किसने दिया गया है? फोरमैन ने दी गई है।
और ओजोन की खोज फ्रेडरिक स्कोनवेड ने दी। ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट। अब आगे देखते हैं क्या क्या दिया गया है। अब देखिए एक और जो इम्पोर्टेंट है वो देख लेते हैं, अर्नस्ट हैकल। ठीक है, अर्नस्ट हैकल ने सर्वप्रथम किसका, किस शब्द का प्रयोग किया, तो इकोलॉजी शब्द के द्वारा। वहीं जर्मनी के ए टांसले ने, देखिए शब्द के डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता कि किसने इस शब्द का फर्स्ट टाइम यूज करा, तो अर्नस्ट हैकल ने इकोलॉजी का करा था और जर्मनी के ए जी टांसले थे उन्होंने करा था इकोसिस्टम का शब्द का प्रयोग किया था। ठीक है, अब इसके बाद दिया गया है पर्यावरण के घटकों को परिभाषित करके बताया कि इनके मध्य संतुलित संबंध ही हमारे जीवन एवं सतत विकास का मूल आधार है। असंतुलित होने होते पर्यावरण, पर्यावरणीय पर सर्वप्रथम गंभीर चिंतन जो हुआ वो कब हुआ था, 1970 के दशक में तब प्रारंभ होता है, जब वॉलेस ब्रोकर ने 1970 में ग्लोबल वार्मिंग के घातक परिणाम, जो परिणाम है उनकी जानकारी दी। ठीक है, फिर इसके बाद पर्यावरण संरक्षण की दिशा में पहला जो वैश्विक सम्मेलन था वो कहाँ हुआ था, स्वीडन के स्टॉकहोम में। ये काफ़ी बार हम लोग देख चुके हैं 1972 में। और फिर इसके बाद है, रोचक है कि इसी बैठक में यूएनईपी के गठन का निर्माण हुआ था। और यहीं से पूरे वर्ष में एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यह यहाँ से मिल जाएगा, 5 जून को विश्व में 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाने की परंपरा शुरू हुई, जो आज भी जारी है। ठीक है, और फिर इसके बाद दिया गया पारिस्थितिकी इको, हाँ इकोलॉजी। अब देखिए इकोलॉजी शब्द का जो सर्वप्रथम से यूज करा था ये बता ही दिया, अर्नस्ट हैकल ने करा था, 1869 में करा था, और जर्मनी मोपोलॉजी देयर ऑर्गेनिस्ट द्वारा किया गया। ठीक है, तो इनके द्वारा ये किया गया था और कब करा गया था, 1869 में करा गया था। इसमें जीवधारियों के पर्यावरण पर तथा पर्यावरण का जीवधारियों पर पड़ने वाले पारस्परिक प्रभावों का अध्ययन किया गया था। ठीक है, तो ये सिंपल सा है और खाली बस इस पे ये याद रखिएगा अर्नस्ट और हैकल। और फिर इसके बाद दिया गया है पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम का पिता जो है किसको माना गया है, ए जी टांसले को माना गया गया था। और इन्होंने कब करा है या फिर कब बताया गया कुछ भी मान लीजिए इस पे 1935 में। और फिर इसके बाद क्या दिया गया है पारिस्थितिक तंत्र की बारे में। अब इस पे देखते हैं कि इस यह तंत्र है जो पर्यावरण के जैविक तथा भौतिक सभी कारकों के परस्पर संबंधों एवं प्रतिक्रियाओं द्वारा संबंध है। ठीक है, एक पारिस्थितिकी तंत्र दूसरे से भिन्न हो सकता है।
या तालाब की एक बूंद जैसा छोटा और तथा समुद्र जैसा बड़ा हो सकता है। इकोसिस्टम स्थायी एवं अस्थायी दोनों हो सकते हैं। ठीक है, तो इकोसिस्टम कैसा है, क्या है ये? इकोसिस्टम स्थायी और अस्थायी दोनों हो सकते हैं। इससे डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, ऑप्शन के थ्रू आप लोग ध्यान रखिएगा, तो दोनों ऑप्शन सही होंगे, स्थायी भी और अस्थायी दोनों हो सकते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद दिया गया है पारितंत्र एवं खाद्य श्रृंखला। उत्पादक, अब देखिए उत्पादक क्या होते हैं? सजीव प्राणियों को भोजन उपलब्ध करने कराने वाले पेड़ पौधे उत्पादक कहलाते हैं। ठीक है, अब इसमें कौन कौन से उत्पादक हैं उनको देख लेते हैं। पहले क्या दिया गया, प्राथमिक उपभोक्ता। ठीक, तो जैसे कि गाय हो गए, बकरी हो गई, खरगोश हो गए, इन्हीं उत्पादकों पर निर्भर रहते हैं। फिर दिया गया द्वितीय उप उपभोक्ता, जो कि मांसाहारी होते हैं, जैसे जैसे सांप हो गया, मेढक हो गया, पक्षी हो गया। ठीक है, और फिर इसके बाद दिया गया तृतीय उपभोक्ता, तो ऐसे जीव जो प्राथमिक एवं द्वितीय दोनों उपभोक्ता को अपना आहार बनाते हैं, जैसे भेड़िया हो गया, शेर हो गया, गिद्ध हो गया, तो ये कौन से हो जाएंगे, तृतीय उपभोक्ता। फिर लास्ट पॉइंट इस पे दिया गया सर्वाहारी, ये हम लोग बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं कि ओमनीवारस कौन होते हैं। तो ऐसे प्राणी जो पौधों एवं जंतु दोनों का सेवन करते हैं, जैसे मानव हो गया, कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गया आदि। फिर दिया गया लास्ट पॉइंट है अपघटक, इसमें जीवाणु, कवक तथा सूक्ष्म जीव शामिल हैं जो कार्बनिक पदार्थों का अपघटन करके पुनर्चक्रण में सहायता करते हैं। ठीक है, तो देखिए ज़्यादा इस पे कुछ वैसा था नहीं, बट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे वो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। ईयर हो गया और किसने क्या बोला है, पिता पिता हो गया कि किसको कौन से पिता बोलते हैं। ठीक है, किसने सब फर्स्ट टाइम शब्द यूज़ करा इकोसिस्टम और इकोलॉजी वाला, वो देख लीजिएगा। बाकी कुछ इस वाले में है नहीं। और ये है कि स्टार्टिंग है तो स्टार्टिंग में थोड़ा थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन से कभी कभार बेसिक से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इस पे पूरा बेसिक है पूरा। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और इम्पोर्टेंट जो हमारे इसके सेकंड पार्ट में रहेगा, सेकंड यूनिट बहुत अच्छी है, तो उस पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। ये वाली यूनिट में खाली जो पॉइंट्स हैं उनको नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, पिता वाला जो था कौन से किस में किसको पिता बोलते हैं या पिता बोला जाता है, तो वो इंपॉर्टेंट है इस पर। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।